हालो, प्यारे बच्चों इस वीडियो में हम कच्छा दस गणी पी अंसी आइटी बुख है, अध्याय दस बृत है, जिसमें हमारा उदाहरन नमबर दो इंपारेटेंट है, बार-बार परिछाओं में पूछा गया है, इसलिए आईए इस उदाहरन को देखते हैं, क्या दिया खीची गए हैं, सिद्ध कीजिए कि कोण कराएक है मारा जो T-P-T-Q, माने इस कोण की बात कर रहा है, कराएक ये बराबर है दो कोण O-P-Q, यानि O-P-Q, इस कोण के, तो बराबर बता रहा है, कि अगर हम इसमें दोगा गुणा करेंगे तिसके बराबर आजाएगा, तो अगर हम इस त्रिभूज में देखें तो हमें क्या मिलेगा इस त्रिभूज में यह हमारा जो त्रिभूज है इसे में चुकी यह अस्पर्सी है यह अस्पर्स रेखा खीची गई है और यह केंद्र गई है और जो अस्पर्सी होती है केंद्र पर लंबवत होती है यानि यह न लेके यहां तक की दूरी है और यहां से लेकर यहां तक की दूरी आपस में बराबर होती है अब इसी को हम लेंगे यहां तो हम देखेंगे यह अगर इस त्रिभुज में बात करें P, Q, T में तो इसे में यह भुजा और यह भुजा बराबर है दो भुजाएं बराबर है कि द जाएगा यहां त्रिभोज T P Q में यहां हम आजाएंगे चूकी चूकी टीपी तथा T Q असपरसी है और चुकि हम जानते हैं असपरसी आपस में बराबर होती है इसलिए T P बराबर T Q होगा इसलिए यानि त्रिभोज T P Q एक समद्रिभोज होगा और जब समद्रिभोज होगा इसके सामने का यह कूँ यह कूण का मतलब यहां से यहां तक का कूँण अगर हम इसको यक्स माने तो यह यक्स हो जाएगा और इसके सामने का यह कूँण तो यह भी हमारा यक्स ही होगा यानि इसलिए हमें मिलेगा कूण T P Q कूण T P Q बराबर T Q P कूण T Q P और दोनों को हमने एक समान लिया अब आ जाएंगे इस त्रिभोज में और इस त्रिभोज में तीनों अन्ता कूणों का युक्फल एक्सो असियंस हो जाएगा त्रिभोज के नियम से नियम से हमें क्या मिल जाएगा तीनों कोण जोड़ेंगे T P और Q तो हमें एक समान से मिलेगा इन्हीं कोण T प्लस कोण T P Q T P Q कोण एक कोण T मिला दूसरा कोण T P Q मिला और प्लस कोण T Q P मिल गया T Q P और ये बराबर 180 अन्स हो जाएगा यहां कोण T प्लस यह हमने एक्स माना है T P Q को T P Q और T Q P दोनों एक्स हैं तो एक्स प्लस एक्स बराबर 180 होगा 1080 अन्स बन जाएगा यानि कौन T सारी कौन T तो कौन T प्लस दो यक्स बराबर होगा 180 समेकर नंबर इसको हम एक बना लेंगे अब हम आ जाते हैं दोसरा यानि यही पर देखेंगे तो यह पूरा 90 अंस है यहां से यहां तक 90 अंस है क्योंकि हमारी जो असपरसी होती है केंदर से लंब वात होती है तो 90 होगा तो यह प्लस यह वाला कौन है इसको अगर हम y माल लें तो हमारा बन जाएगा x प्लस y पराबर 90 होगा तो हम ले लेंगे यहां पर असपर c से असपरसी से क्या मिलता है जानि यानि टी पी क्यू और प्लस कोण ओ पी क्यू ओ पी क्यू और ये बराबर हमें नब्बे हो जाएगा क्योंकि दोनों मिला के हमारा नब्बे बना हुआ है तो टी पी क्यू को हमने माना है क्या यहां हम देखेंगे टी पी क्यू को हमने यक्स माना है तो यहां हमें यक्स रख सकते है और कौन O, P, Q और यही हमें लाना था तो हम X का मान यहाँ से निकाल लेंगे तो अगर हम X का मान निकालते हैं तो यह जाएगा माइनस होगा तो X वराबर मिलेगा 90 माइनस कौन यानि O, P, Q समीकर नमबर 2 हो जाएगा अब इस X के मान को हम समीकर न एक में रखेंगे हम लिखेंगे क्या आगे आ जाएगे तो हमारा बन जाएगा इसके आगे Yxim के मान को समीकर न समीकर न एक में रखने पर समीकर न एक है Q टी और प्लस दो Yxim है और यही बराबर 100 सेंस दिया गया है यहाँ जाएंगे कूर t और ये बराबर मिल जाएगा ये जाएगा माइनस होगा 108 माइनस 2x होगा और 108 माइनस 2 गुड़े x है x का मानि यहाँ से रखेंगे तो 90 माइनस कूर op q बन जाएगा अब दो का हम अंदर गुड़ा करेंगे तो 180 माइनस नव दूनी अथारा 180 से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा दो का गुड़ा करें जिए दो कौन ओ पी क्यू बन जाएगा तो यह हमारा केंसिल होगा और कौन टी की अगर हम बात करें तो कौन टी हमारा कौन सा है पी टी क्यू है पी टी क्यू यानि कौन टी है इसको हम लिख सकते हैं कौन पी टी बराबर हो जाएगा दो कौन ओ पी क्यू और यही हमें सिद्ध करना था तो आगे हम लिख देंगे यही सिद्ध करना था यही सिद्ध करना था यही रहां मारा उदाहरण नंबर दिया गया है उदाहरण नंबर हमारा दिया गया है दो तो थैंक्स पार वाचिंग इस तरह की वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें था वीडियो को लाइक करें